आप सब का बहुत बहुत स्वागत हैं, परम सत्य, सास्वत सत्य चैनम पर, सिर्फ और सिर्फ सत्य के ज्यान से आप उस चीज को कर सकते हैं, जो आपके जीवन में असंभाव है या फिर आपके लिए चमतकार है, किसी के लिए प्यार पाना संभाव है, किसी के लिए अमीर बन ना पैसा कमाना एक बहुत बड़ा दूसाध्य है दूसाध्य अर्थात मुश्किल सिर्फ सिर्फ आपके मन के बंधन के कारण है वरना इस प्रिथ्वी पे ऐसे कई लोग प्रमारित हुए हैं जिन्होंने गरीवी में पैदा लेकर के असीमित और अनलिमिटेड पैसे को प्रा कर सकते हैं और ये बंधन खुलेगा सिर्फ और सिर्फ सत्य की साधन से क्कि शिव की दृष्टी ऐसी है जो विशाल और अनंद संभावना तक ले जाता है जहां पर आप कुछ भी कर सकते हैं चमत्कार भी कर सकते हैं तो वह द्रिष्टी वह सक्ति उस उर्जा प्रमानित और सत्य के उर्जा से आप बड़ी आसानी से ऐसा इतना पैसा पालेंगे कि वह पैसा जीवन भर आपको सुख भी देगा और मरने के बाद आपके पीड़ी भी भोगेंगे देखिए क्या होता है पैसा कमाना तो अनिवार है लेकिन लोग जो है गलत तरीके से पैसा कमाते हैं और गलत तरीके से कमाएंगे तो एक गैरेंटी लिखित इस्टाम में देता हूँ वह पैसा आपको जहर बन जाएगा हॉस्पीटल में खड़शा होगा वकील पुलीश या फिर बीमारी किसी न किसी रूप में आपसे पैसा जो है चला जाएगा और जाएगा भी तो ऐसा जाएगा मूल ब्यास समित लेकर जाएगा लेकिन एक मात्र सत्ते से और समरपण के प्रमानित क्रिया से अर्थात लुपेए भी कमाएंगे वहाभी आपको सुखी देगा यू समझ लीजे जैसे किसी के घर में नौकर होता है तू नौकर उसकी सेव bater तो पैसा भी हापकी सेवा करेगा सिर्फ आप की नहें आपके आने वाले पीडियों की भी सेवा करेगा तो यह होता है सत्य कह पावार ज पैसा लेकिन गल्ती यहां पे हमित रो कि वह पैसा कभी भी सांथ नहीं देता है, दस से ग्यारा साल में मूल समेथ, ब्याद समेथ आप से चला जाएगा, तो वैसे चीज़े नहीं करना है, करना है तो सत्य प्रमानित से और मेरे हिसाब से, पैसा तो इतना कमाओ कि कमी मत हो, लेकिन बात और फ्रमानित इतना है कि पैसा आप ऐसा कमाएं कि वह आपके साथ दे, आपके जीवन परियंत आपके बाद भी आपके पीडियों की सेवा करें, तो उसके लिए कुछ साधना है, कुछ ले है, कुछ रिदम है, अगर आप ध्यान से जब बैठेंगे, जब सत्य के करीब पहुँचेंगे, तो ऐसा आवस्ता भी आता है, जहां पर व्यक्ति को अनाहद नाहद सुनाई देता है, अर्धात इस पूरे सोर गुल वायू मंडल में, जितने भी आवाजे चर रही हैं, उसके पर एक ऐसा आवाज है, जो अनवरत चलता है, अगर आप कान लगा कर कभी ध्यान से सुनेंगे, तो सुन करके आवाज चलते रहता है, वह होता है अनाहद नाहद, तो आपको करना क्या है, अपने ध्यान की सक्ति को उच्च करना है, क्योंकि ध्यान की सक्ति जितना ज्यादा तेज होगा, जितना ज्यादा उच्च होगा, आपकी जो खीचने की छमता है और पाने की जो छमता है वह उतने ही ज्यादा तेज हो जाएगा मतलब किसी चीज को आप किसी चीज को जिसको आप पूरे एकाग्रची थो करके ध्यान लगाते हैं और उसे आप पाने की कोशिस करते हैं तो उसे आप जल्दी पालेंगे और नॉर्मल जो है बिखर एक आग्रचीत हो करकि इस मंत्र का जाप करना है मंत्र आपको सामने दीख रहा है और ऐसा जाप करें कि इसमें पूरी दो महिने तक करें फिर देखें चमतकार